हेलो दोस्तों तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी recipe शेयर करने जा रहे हैं जिसे आप अक्सर फेंक देते हैं या बर्बाद कर देते हैं। तो चलिए मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम ब्रेड क्रम से ही जा रहे हैं एक recipe बनाने। अक्सर हम जब ब्रेड का recipe बनाते हैं तो उसके किनारे वाले पार्ट को हटाते हैं और उसे बर्बाद कर देते हैं। तो आज हम उसे बर्बाद नहीं करेंगे, उस सभी को जमा करके एक recipe बना लेंगे। तो ये देखिए, ये ब्रेड के किनारे वाला पार्ट है जिसे हम ग्राइंड कर चुके हैं। तो इसे हम एक बाउल लेंगे, इसमें हम एक बाउल सूजी भी मिलाएँगे।
दोस्तों, जब तक हम सूजी ला कर के मिला रहे हैं, तब तक आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।
इसमें थोड़ा सा मैदा भी मिलाएँगे, तो मैदा ज़्यादा नहीं मिलाना है, सिर्फ दो टेबल स्पून ही इसमें मैदा मिलाएँगे ताकि ये तवा पर जब बने तो चिपके नहीं। तीनों को डाल करके मिला देंगे। मिला करके पानी डाल करके इसका घोल बना लेंगे। घोल जब हम बनाएंगे तो ज़्यादा पतला घोल नहीं बनाएंगे, थोड़ा गाढ़ा ही घोल बना करके तैयार करना है। तो इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका घोल बना लेंगे। इसमें हम कुछ सब्जी भी मिलाएंगे। तो सब्जी मैंने कैरेट, कैप्सिकम और मटर लिया है, हरी मटर। तो सभी को चॉप्ड कर लेंगे, पहले से ही चॉप्ड करके तैयार रखेंगे। तो ये दो टेबल स्पून शिमला मिर्च है, दो तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च है, तो ये भी इसमें मिला देते हैं। ये आधा कप गाजर है जिसे पहले से ही कद्दूकस कर लिया था, तो गाजर भी इसमें मिला दें। ये हरी मटर है तो इसे भी पहले से ही आप इसे ग्राइंड कर लें। एकदम बारीक पेस्ट नहीं बनाना है, थोड़ा दरदरा ही रखें। धनिया पत्ता भी ऐड कर लें, नमक आप अपने अकॉर्डिंग डाल लें। अब इसमें थोड़ा मसाला भी कुछ मिला लेते हैं। तो मसाला में मैंने ज़्यादा मसाला यूज़ नहीं किया है, तो थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर लगभग आधी छोटी चम्मच, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच इसमें मिर्ची भी डालेंगे। नमक आप अपने अकॉर्डिंग डालें। कलर के लिए मैं हल्दी नहीं डाल रही हूँ, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। ये थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है, थोड़ा सा पानी भी इसमें और मिला देते हैं। अब आपको इसमें दो टेबल स्पून दही डालना है। तो दही को पहले से ही घोल करके तैयार रखें। तो दही भी मिला देते हैं, सभी को मिला करके बढ़िया से, और इसे ढक करके लगभग आधा घंटा छोड़ देंगे।
आधा घंटा के बाद इसे हम तवा पर बनाएँगे। तो देखिए आधा घंटा हो चुका है, ये बढ़िया से मिल भी चुका है। तो आपको इतना ही गाढ़ा रखना है ताकि तवा पर चिपके नहीं। तो घोल तैयार हो चुका है, तवा को गर्म करें। तवा को बढ़िया से पहले गर्म कर लेना है, ज़्यादा गर्म नहीं करना ताकि रखते ही जल जाए। तो तवा पर ऑयल डाल करके इसे एक एक करके डाल करके सेक लेना है। ये बहुत आसानी से उलट जाता है, चिपकता नहीं है। तो मैं दिखा रही हूँ, इसी तरह से आप ज़रूर बनाएं। देख लीजिए कितना अच्छा से उलट पलट हो रहा है, चिपक नहीं रहा है। दोस्तों ये बहुत टेस्टी बनता है, आप इसे ज़रूर बनाएं। आप इसे नाश्ता में भी बना सकते हैं, बच्चों का टिफ़िन के लिए भी आप बना करके दे सकते हैं। तो दोस्तों आप इसे एक बार ज़रूर बनाएं और आपने बनाया तो कैसा बना ज़रूर कमेंट करें। तो इसी तरह करके सभी को बना लेना है। मैं इसे आपको दिखाती हूँ कितना मुलायम बना है। तो आप इसे चटनी के साथ ही ज़रूर परोसें। ये देखिए कितना मुलायम बना है। तो लीजिए आप recipe का एंजॉय कीजिए। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई recipe के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, बाय।